Hello everyone, welcome to our channel iPaper Classes. Education is the key to success in life. तो फाइनली दोस्तों आज फिर से आपका स्वागत है जीएस प्रैक्टिस सेट सिक्स में। कौन सा है दोस्तों? General Knowledge हम करा रहे हैं, आप सभी को पता ही है। तो जीएस के प्रैक्टिस सेट सिक्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो बाइलैंग्वेज होंगे, हिंदी में भी उपलब्ध है यहाँ पे साइड में, ठीक है, और राइट कॉर्नर पे आपके इंग्लिश में भी हमने लगा रखे हैं, ठीक है। तो प्रॉब्लम तो कोई होने वाली है नहीं। तो दोस्तों क्लास को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और मतलब ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक फैलाइए, ठीक है दोस्तों। तो प्रैक्टिस सेट सिक्स डल चुकी, प्रैक्टिस सेट सिक्स आज तो स्पेशल है सभी एग्जाम्स के लिए, चाहे हमारा rrb ntpc हो, ग्रुप डी हो, यूपीएसआई हो, यूपी कांस्टेबल हो, राजस्थान कांस्टेबल हो, वीडियो वाला हो, ठीक है। तो जीएस का तो वेटेज सभी में ही होता है। तो स्पेशल एनटीपीसी हो गया है हमारा, ग्रुप डी के लिए स्पेशल है, ठीक है। तो दोस्तों क्लास को शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। एक ही रिक्वेस्ट है बस, ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन हो जाइए और क्लास को शेयर करते रहिए बराबर, ठीक है। तो क्लास को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और क्लास स्टार्ट करने से पहले बस एक रिक्वेस्ट है, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप, आप हमारी क्लास के शेड्यूल जो है ना उसके साथ बने रहे, ठीक है। आपको भी हेल्प होती रहेगी क्योंकि क्लासेस रेगुलर चलती हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या है? पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। तो ऑप्शंस में आपको सिलेक्ट करना है कि मतलब दैनिक गति के कारण मतलब किस वजह से होते हैं, ठीक है। Are the day and night on earth, मतलब किस वजह से हमारे पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। तो किस वजह से होते हैं दोस्तों? दैनिक गति के कारण, ठीक है। तो दैनिक गति के कारण हमारा होता है बिकॉज ऑफ डेली मोशन, ठीक है। तो डेली मोशन के कारण हमारे पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अच्छा है, आप सभी को पता ही है, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, डिमांडिंग क्वेश्चन है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है? सबसे बड़ा ग्रह है। तो ये दोस्तों मैं आपको बताऊं ना, तो एसएससी जेई में भी आ चुका है, एसएससी जेई में आया था, ठीक है। किसमें? 2021 में जो आया ना, मतलब ये मार्च वाला जो था, तो इसी में इस टाइप के क्वेश्चन था। उपग्रह से मतलब ग्रह से कौन सा बड़ा ग्रह है, कौन सा सबसे छोटा ग्रह है, तो इसी से ही था। या चमकीला ग्रह कौन सा है, नीला ग्रह कौन सा है, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है। तो ये क्वेश्चन सारे बन जाते हैं, इजी इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, कौन सा है दोस्तों? सभी को पता है, बृहस्पति, ठीक है। बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है। तो इनके क्रम को भी याद रखना दोस्तों, ठीक है। क्रम क्या है इनका हमारा, तो दोस्तों याद रखना, हमारा सबसे पहला हो गया बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, ठीक है। इस टाइप से मैं लिख देता हूँ एक बार। सबसे पहले तो हमारा सूर्य ही हो गया, बड़ा बड़ा हो गया, मेन मेन तो सूर्य ही हो गया, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों क्रम भी बहुत ज़्यादा। सूर्य के बाद हमारा क्या है, बुध है, ठीक है, फिर पृथ्वी, फिर हमारा हो गया बुध, पृथ्वी, मंगल, मंगल के बाद बृहस्पति हो गया हमारा, ठीक है दोस्तों, बृहस्पति हो गया। फिर उसके बाद हमारा शनि और छोटे छोटे तो बाकी यहीं शनि, अरुण, वरुण इस टाइप से, ठीक है, नेपच्यून वगैरह। तो ये हमारा क्रम हो गया, ठीक है दोस्तों। तो इसी टाइप से आपको याद रखना है, मतलब सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, इस टाइप से भी पूछा जा सकता है। तो सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा है? बुध है हमारा। उसके बाद हमारा पृथ्वी हो गया, ठीक है, और फिर मंगल हो गया। अब दोस्तों एक क्वेश्चन ये भी है हमारा, मंगल मंगल है, ठीक है, और बृहस्पति है, इन दोनों के बीच में ही एस्टेरॉयड बेल्ट मिलती है, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है, इन दोनों के बीच में ही हमारी एस्टेरॉयड बेल्ट मिलती है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, एस्टेरॉयड बेल्ट इन दोनों मतलब ग्रहों के बीच ही मिलती है, मंगल और बृहस्पति के बीच में, याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका इसका आंसर क्या होगा हमारा? जुपिटर, ठीक है। तो what is the largest planet हो गया हमारा जुपिटर, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन है आपका, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो ये भी इजी क्वेश्चन हो गया शायद। सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो कौन सा होगा दोस्तों? बुध हो गया भाई हमारा, क्योंकि पृथ्वी के सबसे निकट है। क्या है? बुध, इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। और मरकरी हमारा मतलब यही तो है। तो ये कौन सा हो गया दोस्तों? सूर्य के सबसे निकटतम हो गया, ये क्वेश्चन ये हो गया हमारा, ठीक है। वेट कीजिए थोड़ा सा दोस्तों, लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है ना। तो सूर्य के सबसे निकटतम, सबसे निकटतम भी यही है भाई, ठीक है। तो और सबसे छोटा ग्रह भी यही है, याद रखना, ठीक है दोस्तों। तो आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं थोड़ा तेजी से, ठीक है। ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं लिए हैं इसी वजह से। अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? क्या क्वेश्चन है दोस्तों? अगुलहास धारा, अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट कर लीजिए। Agulhas current is formed in which ocean? तो किस महासागर में बनती है? तो क्या हो जाएगा हमारा? इंडियन ओशियन में, ठीक है, हिंद महासागर में बनती है, ठीक है दोस्तों, हिंद महासागर में बनती है कौन सी? अगुलहास धारा, ठीक है। अगुलहास धारा हिंद महासागर में, इंडियन ओशियन में बनती है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या है? पृथ्वी का सबसे भीतर वाला क्रोड किसका बना होता है? अच्छा क्वेश्चन तो दोस्तों, एनटीपीसी में रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, एनटीपीसी स्पेशल क्वेश्चन है, पहले ही पूछा जा चुका है एग्जाम्स में और आगे भी आने की संभावना है और किसी ना किसी एग्जाम में पूछा जाएगा, पक्की बात है, क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है। पृथ्वी का जो सबसे भीतरी करोड़ होता है ना, ठीक है, पृथ्वी का सबसे मतलब भीतर का केंद्र हो गया इस टाइप से, तो ये जो बना होता है ये किस किसका बना होता है ये पूछ रहा है ये, ठीक है। तो किसका बना होता है दोस्तों? आयरन एंड निकिल का बना होता है, ठीक है, याद रखना है, आयरन, लोहा और निकिल का, ठीक है। तो what is the core of the earth?
Inner most part made of, तो किसका बना होता है? आयरन एंड निकल का, ठीक है, आयरन एंड निकल का, याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है। तो आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्लास को शेयर कर दीजिए इसे और लाइक कर दीजिए, ठीक है, और कमेंट करके बताइए दोस्तों, अगर आप कोई सेशन स्टार्ट कराना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। वैसे हम सोच रहे हैं मतलब कि इस टाइप से सोच रहे हैं, फॉर एग्जांपल के लिए जैसे आपकी पॉलिटी है, ठीक है, पॉलिटी है ना, तो पॉलिटी को हम सेक्शन वाइज अच्छे तरीके से बांट के उसका डेली एक क्लास कराएं और एमसीक्यू की क्लास शाम को रखें, ठीक है। इस टाइप से हम सोच रहे हैं, तो आप कमेंट कीजिएगा कि आपका ये तरीका सही है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमने जैसे स्टार्टिंग में ही उठा लिया, क्या है हमारा भाग के बारे में उठा लिया, ठीक है, तो भाग करवाए हमने डेली सुबह और शाम को उसके एमसीक्यूज़ करवा दिए, ठीक है, क्या शाम को उसके एमसीक्यूज़ करवाए। तो हम ये तरीका सोच रहे हैं, एक अच्छे तरीके से आपको प्रॉपर तरीके से आपका सब्जेक्ट भी खत्म हो जाएगा और आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगी, और मेरे हिसाब से इससे बाहर फिर कुछ नहीं जाएगा, पॉलिटी हो या हमारा हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो। तो एक बार कमेंट करके बताइएगा कि दोस्तों इस टाइप से आपको सही है या नहीं, ठीक है। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों क्लास को शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, बस इतना ही चाहते हैं आपसे, ठीक है। तो आगे क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश, प्रथम देश कौन सा है? तो क्या है, India's rank second in the production of manganese. तो what is the first country? तो फर्स्ट कंट्री कौन सी है दोस्तों? रूस, ठीक है, रूसी संघ या रशियन फेडरेशन, या हम बोल सकते हैं रूस, ठीक है। तो रूस कौन से नंबर पे है? फर्स्ट पर है, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, उत्पादन से भी आपके क्वेश्चन डेली बन, मतलब हर एग्जाम से बनते हैं, एक ना एक एग्जाम से बनता ही है, ठीक है। और खासकर सबसे ज़्यादा जो है ना प्रोडक्शन के मामले में चीन ही है, ठीक है। लगभग जो ज़्यादा चीज़ें हैं ना वो चीन ने ही प्रोडक्शन कर रखी है, वो फर्स्ट पर चीन ही मिलेगा आपको, देख लेना, ठीक है। तो आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, क्या है, निम्नलिखित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? क्या है? कोयले का, ठीक है, कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो which of the following country is the largest producer of coal, ठीक है। तो कौन सा है दोस्तों? इसमें हमारा हो जाएगा अमेरिका, ठीक है, अमेरिका राइट आंसर हो गया अमेरिका, कोयला उत्पादन में सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे आप क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? क्या दोस्तों, इनमें से किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? क्या है, which of these is called the Manchester of Japan? तो किसे कहा जाता है दोस्तों? ओसाका को, ठीक है, जापान ओसाका। तो ये टोक्यो वैसे तो इसकी वो होगी क्या क्या राजधानी है, जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो, ठीक है, जिसमें आपके ओलंपिक हुए हैं 2020 वाले, ठीक है। अभी तो कुछ, अभी तो कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें यही नहीं पता कि जो हमारे ओलंपिक हुए हैं वो 2021 में हुए हैं, लेकिन है किसके, 2020 वाले हैं, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट का तो ये है कमेंट देखते हैं हम मतलब क्लासेस में कि हाँ सर आप तो ओलंपिक तो हमारे 2021 में हुए हैं तो 2020 के क्यों बताया जा रहा है? तो दोस्तों जो उनका नंबर है ना वो नंबर 2020 वाले हैं, ठीक है, बट कोरोना महामारी के कारण जो टल चुके हैं आगे, इस वजह से 2021 में हुए हैं, ठीक है। तो टोक्यो ओलंपिक कौन से थे हमारे?
2020 के थे, ठीक है, बत्तीसवें नंबर के थे, क्या बत्तीसवें नंबर के थे, ये भी याद रखना है आपको। और आगे चले हम, कितने पदक जीते टोक्यो ओलंपिक में दोस्तों, कुछ जानकारी ले ही लेते हैं हम। चलो टोक्यो ओलंपिक में इस बार कितने पदक जीते, कौन से स्थान पर रहा है भारत, तो याद रखना है सिंपल सा अड़तालीसवें स्थान पर, ठीक है। और इसी के नीचे आप याद रखें पैरा ओलंपिक में, टोक्यो पैरा ओलंपिक में कौन से स्थान पर रहा है, चौबीसवें स्थान पर, ठीक है, चौबीस दूनी अड़तालीस, तो इसका आधा कर दीजिए, ये पैरा ओलंपिक हो गया, ठीक है। टोक्यो पैरा ओलंपिक में कौन से स्थान पर रहा है, कौन सी रैंक पर रहा है, चौबीसवीं रैंक पर, और ओलंपिक में हमारा अड़तालीसवीं रैंक पर, ठीक है। अब हम बात करें जो हमारा टोक्यो ओलंपिक है, हमने टॉपिक छेड़ ही दिया है, ठीक है। टोक्यो ओलंपिक, इनके शुभंकर भी पूछे जाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा हम इसके बारे में ज़्यादा ही अच्छे से मतलब डिस्कस कर लेते हैं। तो शुभंकर की बात करें, हमारा टोक्यो ओलंपिक का क्या था, क्या क्या दोस्तों, एक तो है सोमेटी, एक मराईतोवा, ठीक है। तो मराईतोवा तो इसका था हमारा टोक्यो ओलंपिक का, ठीक है। और पैरा ओलंपिक की बात करें तो इसका हो जाएगा हमारा सोमेटी, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों अच्छे से, एक तो हो गया सोमेटी, एक हो गया मराईतोवा। तो मराईतोवा तो था हमारा टोक्यो ओलंपिक का, और पैरा ओलंपिक का था हमारा सोमेटी, ठीक है। और मैंने इनका मतलब ये भी बता दिया कि ये कौन से वाला था, ठीक है दोस्तों। अड़तालीस रैंक किस पर रही है, चौबीसवीं रैंक हमारी इसमें रही है पैरा ओलंपिक में, ठीक है। अब आगे जो ओलंपिक होने वाले हैं उनकी बात करें तो दोस्तों 2023 में जो होगा, मतलब इसके बाद जो होगा 2021 के बाद 2023 में होगा, ठीक है। तो 2023 का कहाँ पे होने वाला है दोस्तों, ये हमारा होगा पेरिस फ्रांस में, ठीक है, पेरिस में, पेरिस फ्रांस में, ठीक है। आगे हम बात करें 2028 के जो होंगे फिर वो कहाँ पर होंगे दोस्तों, वो हमारे होंगे लॉस एंजल्स में होंगे, ठीक है, लॉस एंजल्स में, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे 2024 वाले हैं, 2024 के हैं, ठीक है, 20, 24, 28, 32। तो अगर हम 32 वाले की बात करें तो 32 में कहाँ पर होंगे दोस्तों, ब्रिस्बेन में होंगे, ठीक है, ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो 32 के कहाँ पर होंगे, ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होंगे। तो सारे ही लगभग बता दिए मैंने, 32 के ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। 28 वाले लॉस एंजल्स में, 24 वाले पेरिस फ्रांस में, और बी बीस वाले हमारे टोक्यो में हुए हैं, जापान में, ठीक है। तो आगे चलें दोस्तों, 16 वाले कहाँ पर हुए थे हमारे, कमेंट कीजिएगा कि 2016 के ओलंपिक कहाँ हुए थे, 2016 के ओलंपिक कहाँ पर हुए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए, तो कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों वीडियो को। आगे चलते हैं, आगे आप क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान क्या है दोस्तों, डीकेन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी?
भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो during the freedom struggle of India who had established an क्या है इंस्टीट्यूशन कॉल्ड डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी। तो किसने की थी दोस्तों? तो ये हमारा बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक जी ने की थी, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने की थी। किसकी दोस्तों? डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक। तो क्या होगा दोस्तों, हाल ही में लोकमान्य तिलक बाल गंगाधर तिलक अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है दोस्तों? साइरस पुणेवाला को, ठीक है। ये क्वेश्चन भी याद रखना है, करंट का ही है। क्या? साइरस पूनेवाला जो है ना, ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन में से क्वेश्चन निकल ही जाते हैं, आप सभी को बताइए। तो साइरस पूनेवाला को हाल ही में लोकमान्य तिलक बाल गंगाधर तिलक अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है, 2021 का जो है। तो किसे दिया है? साइरस पूनेवाला को। तो ये कौन है दोस्तों? ये हमारे कहाँ के दोस्तों? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे है ना कंपनी, जिसने कोविशील्ड बनाई है, ठीक है। तो हमारी जो कोविशील्ड वैक्सीन है, कोविशील्ड वैक्सीन, तो इसका निर्माण किसने किया आप सभी को पता ही है दोस्तों, ठीक है, सीरम इंस्टीट्यूट ने किया, ठीक है, सीरम इंस्टीट्यूट पुणे की जो है। तो इस कंपनी के जो मेन हेड है या चेयरमैन बोल सकते हैं या हमारा कुछ भी बोल सकते हैं, तो इन्हीं के अंडर में है वो साइरस पूनेवाला। तो इसीलिए इन्हीं इनको अवार्ड दिया गया। कौन सा दोस्तों? बाल गंगाधर तिलक 2021 वाला लोकमान्य, ठीक है। तो कोविशील्ड वैक्सीन हो गई, एक वैक्सीन हो रहा है जो हमारी चर्चा में है भारत की, कौन सी है दोस्तों? कोविशील्ड हो गई हमारी और कोवैक्सीन हो गई, ठीक है, कोवैक्सीन। तो इसका निर्माण किसने किया? भारत बायोटेक ने, ठीक है, भारत बायोटेक। ये कहाँ पर है हमारी? हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद, ठीक है दोस्तों। तो कोविशील्ड हो गई और कोवैक्सीन हो गई, तो ये भी याद रखना आप, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे क्वेश्चन आप देख पाएंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिए हैं दोस्तों, डिटेल्स में बताया जा रहा है, ठीक है। तो क्लास अगर अच्छी लगे तो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सेशन को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए, ठीक है। और सब्सक्राइब कर लीजिए iPaper classes यूट्यूब चैनल को। तो क्वेश्चन नंबर टेन आप देख पा रहे होंगे, अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? क्या है? अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, क्रांति हुई थी अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है, कि गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो कौन थे दोस्तों? लॉर्ड कैनिंग, सभी को पता है, ठीक है। Who was the governor general of India during the mutiny of अठारह सौ सत्तावन, ठीक है दोस्तों। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आप सभी को पता ही है, पहला स्वतंत्रता संग्राम बोल सकते हैं या पहला सेनानी विद्रोह बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये कौन थे दोस्तों? लॉर्ड कैनिंग थे उस समय, ठीक है। कौन थे गवर्नर जनरल? कौन थे दोस्तों? लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन को छेड़ेंगे हम तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो आप कमेंट कीजिएगा अगर आप किसी टॉपिक से क्लास को चाहते हैं कि हाँ सर इस टाइप की आप क्लास बनाइए।
तो भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? तो which organisation gave the slogan Indian India for Indians, ठीक है। तो किसने दिया था दोस्तों? आर्य समाज ने, ठीक है, आर्य समाज ने दिया था, आर्य समाज, ठीक है। तो भारत भारतीयों के लिए नारा, ये जो नारा है ना, ठीक है, ये जो नारा है तो ये किसने दिया था दोस्तों, किस संस्था ने? आर्य समाज ने दिया था। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे आप क्वेश्चन देख पा रहे होंगे क्या है, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच बीच से होकर होने वाली नदी कौन सी है? क्या है, एक तो हो गई हमारी विंध्याचल, ठीक है, और ये विंध्याचल की पहाड़ी हो गई, और ये हमारी हो गई सतपुड़ा की पहाड़ी, ठीक है। तो इन दोनों के बीच से जो रिवर निकल रही है ना, क्या इन दोनों के बीच से जो रिवर निकल रही है तो वो बहने वाली नदी कौन सी है, तो ये पूछ रहा है। तो which river flow through Vindhyachal and Satpura hills, ठीक है। तो कौन सी नदी निकल रही है दोस्तों, इसमें हमारी नर्मदा नदी, ठीक है, नर्मदा नदी। तो याद रखना दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है एकदम, मतलब ज्योग्राफी का अच्छा क्वेश्चन है कि विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी कौन सी है, तो ये हो जाएगी हमारी नर्मदा नदी, ठीक है, नर्मदा रिवर। तो आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो आगे क्वेश्चन क्या है, इन्वेस्टर प्रोडक्शन, क्या है दोस्तों, investor protection fund, investor protection fund किस संस्था ने स्थापित किया था या किया है? तो which organisation has establish the investor protection fund, तो किसने किया है दोस्तों? सेबी ने, ठीक है, सेबी, सेबी ने किया, ठीक है। तो किसने किया है दोस्तों, इन इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड ने स्थापित किया है, क्या किसने? सेबी ने। सेबी जो है उसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये एक अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, सेबी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, ये आप कमेंट में बताइएगा। एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के जाते हैं, ठीक है। क्या दोस्तों, एक क्वेश्चन आपके लिए कि सेबी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड की स्थापना किसने की थी? सेबी संस्था ने की थी। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे आप देख पा रहे होंगे क्या है, कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? क्या पूछ रहा है दोस्तों? कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? तो where are Kundapur and Karwar Kutch vegetation place are located, तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये है हमारा कर्नाटक राज्य में, ठीक है। कहाँ पर है? कर्नाटक राज्य में है, ठीक है दोस्तों। और एट प्रेजेंट में कर्नाटक के सीएम कौन है? एट प्रेजेंट में कर्नाटक के सीएम हो जाए हो जाएंगे हमारे बसवराज, ठीक है, बसवराज। तो ये अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, कर्नाटक के सीएम याद रखना और कर्नाटक के राज्यपाल भी याद रखना। कर्नाटक के राज्यपाल कौन है? थावरचंद गहलोत, ठीक है, कौन है? थावरचंद्र गहलोत।
ठीक है दोस्तों, तो ये हो गए हमारे थावर चंद्र गहलोत, राज्यपाल हो गए वहाँ के कर्नाटक के। और कर्नाटक के सीएम कौन से हो गए दोस्तों? ये हो गए हमारे बसवराज। और कर्नाटक का नवीनतम जिला कौन सा है? एक करंट का क्वेश्चन आपके लिए स्पेशल है, कर्नाटक का नवीनतम जिला, ठीक है, जो हाल ही में बना है कर्नाटक का नवीनतम जिला, तो ये कौन सा है? तो ये हो जाएगा हमारा कौन सा दोस्तों? विजयनगर, ठीक है। जो विजयनगर है आप सभी को पता ही है, वहीं पर है विजयनगर साम्राज्य, पहले भी था। तो विजयनगर जो है ना वो कर्नाटक का नया बना है, ठीक है, नया जिला बना है, ठीक है। तो कर्नाटक का नवीनतम जिला कौन सा हो गया? विजयनगर हो गया। वहाँ के सीएम बसवराज जी हो गए, राज्यपाल थावरचंद्र गहलोत हो गए, ठीक है। तो आगे चले दोस्तों क्वेश्चन की तरफ, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इस सीरीज का। दोस्तों अगर सीरीज पसंद आए ना तो कमेंट कर देना, शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा, और बोल देना मतलब कि हाँ सर ऐसी क्लास लाते रहिए आप, हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स दीजिए क्लास को, लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और शेयर कीजिए, ठीक है। तो भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? क्या है क्वेश्चन दोस्तों? भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो on which river was India's first multipurpose project built? तो किस रिवर पर बनाई गई थी दोस्तों, किस नदी पर बनाई गई थी? ये क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, एक नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो किस नदी पर बनाई गई थी दोस्तों? दामोदर नदी पर, ठीक है, दामोदर नदी पर, ऑन द दामोदर रिवर पर बनाई गई थी। कौन सी दोस्तों? मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, ठीक है, बहुउद्देशीय परियोजनाएं। तो दोस्तों कैसी लगी क्लास आप कमेंट में बताइएगा, रिस्पॉन्स हमें चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपके लिए मेहनत से क्वेश्चन सिलेक्ट करके अच्छे लेवल से बनाया जाता है, ठीक है, और डिटेल्स में भी थोड़ा निकाला जाता है, ठीक है। तो कमेंट करिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा और सपोर्ट कीजिए चैनल को, iPaper classes को, ठीक है। क्या iPaper classes को सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। जल्दी ही टेन के कंप्लीट होने वाले हैं, तो ये अच्छी खुशी की बात है कि हमारे पास टेन के मेंबर होने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए सभी और शेयर की कर दीजिए, और जितने भी स्टूडेंट हैं आपके व्हाट्सएप, टेलीग्राम हो, इंस्टाग्राम हो, सब जगह शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को, ठीक है, बुलाने की कोशिश कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में, तभी के लिए हैव अ नाइस डे। घर रहिए, अच्छे से सेफ्टी मेंटेन करिए, ठीक है, माता पिता का ख्याल रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तभी के लिए बाय बाय, ठीक है दोस्तों।